नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्ट्रॉक इजी में स्वागत है दोस्तो आज हम एक पैटन के बारे में बात करने वाले हैं जो कि पैटन काफी ट्रेडर्स उसके बारे में बात करते हैं आपने भी काफी उसके बारे में सुना होगा जब भी बात होती है कि चार्ट में यह पातर सबस्कु hatte है कょसे पात बनता है और गरत बनता है और पातर मुस्के बनता ऐख करेंगे वह देख सकते हैं और भेंट बात बंगत करेंगे ये। पूषके रोहरश हlude अंफ नशिक का बनता में यो डिख शार्ट पना कैसा है प्र एक किन ये रही देखकिंत को पर उपर की और जाएगा आप देख सकते हैं पहले इसका ट्रेंड उपर जाएगा फिर वहां से शेर में गिरावट आती है वो एक हाई मार देगा यहां पर फिर रिटन थोड़ा सो उसमें गिरावट आएगी करेक्शन आएगा रिटन प्राइस उपर जाएगा और कहां पर जहां पे इसने अपना ये पहला हाइमारा है उसी price के आसपास जाके ये return नीचे की और आ जाएगा इसे जब ये नीचे की और आ जाएगा आप देख सकते हैं इधर कैसे इसने double top बना दिया है इसे कहते हैं double top जब price उपर की और जाता है उदर के अपना समय व्यतित करता है और फिर return वहां से वो नीचे की और आता है यहां पे फिर return वो उपर जाता है और वो ज़्यादा उपर न जाके इसी price के आसपास रहके trade करके वो return नीचे की और आ जाता है तो फिर price जिस तरह आप देख रहे हैं यहां पे इसने यह trade किया हुआ है इसे लोग double top pattern कहते हैं और यह आपको chart में M word के जैसा दिखेगा जिसे M word हम लिखते हैं capital में वैसे यह आपको M के जैसा chart में दिखेगा जब यह top पे बनेगा यह बहुत ही clearly दिखता है जब आप chart खोलेंगे अगर कहीं पे double top बना है तो आपको आराम से double top दिख जाएगा दोस्तों यह chart में कब बनता है जब market काफी अच्छा trend कर रहा हो काफी uptrend हो गया हो और share में काफी बढ़क जब हो जाती है जब इसके गिरने का वक्त हो जाता है जब ज़्यादा बाइंग हो जाती है overbote हो जाता है market तब यह ज़्यादा कर अब trend में यह जो pattern है अब trend में ही बनता है जैसे भी देख रहे हैं आप यह share उपर की और जा रहा है तो कहीं इधर ही एक यह trend भी बन सकता है ऐसे उपर जाएगा फिर नीचे आएगा return इसी price के आसपास आके फिर यह नीचे की और trade करने लगेगा यह जो आप line देख रहे हैं इसको हम कहते है neck line यह एक होती confirmation कि यहाँ पर double top बन चुका है बहुत से लोग जब इधर double top बन जाता है यहाँ से trade करना start कर देते हैं और बहुत से लोग एक confirmation का wait करते हैं जैसे कि यह जो हमारा आप देख रहे हैं swing low जब यह swing low यह वाली line जब return उपर जाके price return नीचे की और आती है जब यह break कर देती है इसको और इसकी नीचे हमें एक closing दे देती है इसकी bearish long candle के साथ तब यहां से हम अपना short करना start कर देते हैं और हमें confirmation मिल जाती है कि मार्केट में यहां से गिरावट आना शुरू हो चुका है तो दोस्तों यह pattern हमें एक दू अपनी shares में देखेंगे जिससे आपको clear हो जाए कि double top बनता कैसे है जैसी कि हमारा जो पहला share रहेगा वो रहेगा इमामी इसके हम daily chart पे जाएंगे इसके हम पहले monthly chart पे जाएंगे इसको यहां पे आप देख सकते हैं आपको double top एकदम clearly दीख रहा हो कि double top कहां बना हुआ है monthly chart पे आप यहां पे देख सकते हैं कहां पे बनाई यह पहले इसने इधर uptrend लिया फिर यहां उपर जाके यह price return नीचे आई यहां पे इसने trade किया फिर इधर थूड़ा सा उपर गई इसने एक lower high बनाया फिर price नीचे आई return यह कहां पे गई top के पास गई जहां पे यह हमारा यह top बना था वहीं जाकर यहां से यह return आया आप यहां पे देख सकते हैं यहां पे इसने हमारा जो low था swing low वह हां पे break नहीं हुआ है यहां पे जब यह return double top जब यह price ने बनाया हुआ है उसके बाद से यहां पे हम इदर break out मिला है उसके बाद आप देख सकते हैं यह share में किस तरह यहां पे आप देख सकते हैं गिरावट आ चुकी है तो जब भी जो double top बनता है हमारे चार्ट पे वह हमेशा up trend में बनता है double top बनने का मतलब यह होता है कि अब यहां से share में गिरावट बन सकती है आपको यहां पे सतर्ख हो जाना है अगर आपने उस share में अपनी long की position बनाई है तो आपको वहां से अपना stop loss को इदम strict कर लेना है कि अगर आपको आपका वो जो share हो नीचे आने लगे तो जो आपका stop loss से आपके मुनाफ़े को बचा लें तो दोस्तो आज के लिए महीं रुकते हैं अगर इस topics related कोई वी डाउट हो तो कमेंट करके जरूर पूछे अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रहां सब्सक्राइब करें मैं आपसे जल मिलूंगे एक हुआ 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 है